हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मेरे YouTube channel Arpit Dewangan learning city में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि मोबाइल में आप अगर क्रोम यूज़ कर रहे हैं और कंप्यूटर में भी आप क्रोम यूज़ करते हैं तो उसकी क्लियर हिस्ट्री मतलब ब्राउजिंग डाटा उसको आपको क्लियर कैसे कर सकते हैं, ये मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको आज बताने वाला हूँ। अंत तक बनी रहिएगा फ्रेंड्स वीडियो में, क्योंकि मैं स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं कि हम क्रोम की ब्राउजिंग हिस्ट्री को कैसे क्लियर कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम यूज़ ओपन कर लेना है, गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। मैंने ओपन कर लिया है। ऊपर आप देख रहे हैं टॉप पे एक रेड कलर का यहाँ पर आपको मार्क दिख रहा है जिसमें वाइट एरो दिख रहा है, इसको आपको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ दिखाई दे रहे हैं। आपको हिस्ट्री में क्लिक करना है। हिस्ट्री में क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड कि यहाँ पर जो बहुत जो आपने साइट्स ओपन किए थे, ये पूरे साइट्स की जानकारी यहाँ पर मिल रहा है कि हमने क्या-क्या साइट ओपन किए थे, उसके पूरा ब्राउजिंग की हिस्ट्री आपको यहाँ देखने को मिल रही है।
Never can.
आपको क्लियर ब्राउजिंग डाटा में क्लिक करना है। क्लियर ब्राउजिंग डाटा में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो टैब दिखाई देते हैं, एक बेसिक टैब दिखाई देता है, दूसरा एडवांस टैब आपको दिखाई देता है। तो आपको क्या करना है, आप बेसिक टैब से भी जो आपके browsing history, clear cookies and site data, caches image, आप इसको क्लियर कर सकते हैं। अगर आप एडवांस में जाएंगे तो आप save password, autofill data, site setting को आप क्लियर कर सकते हैं। बाकी चीज़ आपके बेसिक जैसे है। दूसरा चीज़ इसमें यह है फ्रेंड कि इसमें टाइम रेंज भी एक ऑप्शन है। टाइम रेंज आप सेलेक्ट करके कि आप लास्ट हवर मतलब पिछले एक घंटे का आप डिलीट करना चाह रहे हैं कि पूरे 24 फोर आवर्स का, कि, कि लास्ट सेवन डेज का, कि लास्ट फोर वीक्स का, कि ऑल टाइम, कि अभी तक जितना भी आपने ब्राउजिंग किया पूरा डिलीट हो जाए, उसके लिए आपको ऑल टाइम सेलेक्ट करना है। तो इस तरह से कर सकते हैं। अभी मैं आपको लास्ट 24 फोर आवर्स का ही ब्राउजिंग डिलीट करके आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं फ्रेंड कि मैंने आज ओपन किया था 24 दिसंबर के डेट में ये रेडिफ आईडी ये ओपन मैंने किया था। तो उसके बाद ये अभी लास्ट 24 मैं क्लियर कर रहा हूँ। क्लियर, क्लियर मैंने क्लियर कर दिया है। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड कि मैंने जब क्लियर किया लास्ट 24 आवर का, जो 24 का डेट का जो ब्राउजिंग था वो यहाँ से डिलीट हो गया है। तो इस तरह से आप इसे डिलीट कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे वन बाय वन भी अगर किसी को सेलेक्ट करके करना चाहें तो आप उसे भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था मेरा वीडियो कि आप गूगल जो क्रोम यूज़ करते हैं उसकी ब्राउजिंग डाटा को कैसे क्लियर करें, इस माध्यम से आप मैं बताने चाह रहा था। चलिए, आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। और thanks friends for watching video.